दोस्तों यहाँ पे LHS और LHS इकोल इसलिए हैं क्योंकि बोद गिव दिनमबर अफेज तो क्रिएट डिफेंट पेरिंग्स आफ टू एंड डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स आईए देखते हैं कैसे शुरुबात करते हैं LHS से उन 2N एलिमेंट्स से आप एक आर्बिटरी एलिमेंट उठा लीजिए से X आप उस एलिमेंट X के पार्टनर को 2N-1 तरीके से सेलेट कर सकते हैं उसी पकार से बचे हुए एलिमेंट्स से आप एक और आर्बिटरी एलिमेंट Z उठाते हैं तो उस Z के पार्टनर को आप 2N-1 तरीके से सेलेट कर सकते हैं अगर आप इस प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं और मल्टिप्लिकेशन पिंसिपल का इस्तमाल करते हैं तो पेरिंग करने का कुल तरीका होगा ये अब बढ़ते हैं RHS की तरफ पहले इन 2N elements को एक row में अरेंज कर लें कुछ इस तरह से इसे करने का तरीका होगा 2N factorial चलिए इनको पेर्ज में बांट देते हैं पेर में अब क्योंकि किसी भी पेर में उसके दो elements का order matter नहीं करता हमें 2N factorial को discount करना पड़ेगा by dividing it by 2N factorial into 2N factorial N times और इतना ही नहीं क्योंकि इन N pairs का order भी matter नहीं करता तो हमें N factorial से further divide करना होगा तो इसे करने का कुल तरीका होगा 2N factorial divided by N factorial times 2 to the bar N Hence proved